बच्चों, आज से हम थोड़ा सा संस्कृत साहित्य के बारे में पढ़ेंगे, यानी जो आपकी किताब लगती है, पुस्तक लगती है संस्कृत की, उसके संस्कृत के बारे में थोड़ी चर्चा करेंगे। थोड़ा ध्यान देंगे तो बातें साफ होती चली जाएंगी। पहला जो आपका पाठ है, पहला जो पाठ है वो कालिदास का पाठ है, यानी कि कवि कुलगुरु कालिदासः, ये इसका पाठ का नाम है। तो इसमें थोड़ी सी बातें कर लें। कवि कवि कुलु का मतलब क्या है? कवि और कुल, ये अलग कर लो। कवि कुल का मतलब क्या है? कुल मानी होता है परिवार, ठीक है। और कवि हम जानते ही हैं, जो किसी प्रकार के लेखन कार्य करे तो इसमें कई विधाएं बन जाती हैं, गद्य, पद्य या चंपू, बहुत सारी हो जाती हैं। तो हम उनको सबको कवि कहते हैं संस्कृत की दृष्टि में। और लोगों की दृष्टि में कुछ और हो सकता है, लेकिन हमारे यहाँ उनको कुल कवि कहा जाता है। तो कवि का जो परिवार है, उनके सभी परिवार के जो गुरु हैं वो कालिदास हैं, ठीक है। इसलिए इनको क्या बोला गया है? कवि कुलगुरु कालिदास। चलिए अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं, यहाँ से शुरू करेंगे। संस्कृत भाषा का साहित्य इतना समृद्ध है कि उसे विश्व की किसी भी भाषा के समक्ष प्रतिस्पर्धी के रूप में, प्रतिस्पर्धी किसे कहते हैं? किसी से प्रतिस्पर्धा करना, किसी से कंपटीशन करना या होड़ करना, कौन आगे निकले कौन पीछे निकले, किस पे ज़्यादा दम है किसमें, इस तरह की जो बातें आती हैं वो प्रतिस्पर्धा के रूप में ही आती है, ठीक है। प्रस्तुत किया जा सकता है, यानी कि इसका संस्कृत साहित्य का इतिहास इतना समृद्ध है कि दुनिया की सभी भाषाएं, भाषाओं के समक्ष इसको खड़ा किया जा सकता है, ठीक है। इस भाषा में महाकाव्यों, खंडकाव्यों, नाटकों की परंपरा सहस्त्रशाब्दियों, इसमें ध्यान देना, सहस्त्राब्दियों, सहस्त्राब्दियों का मतलब हजारों वर्षों, अब्दी मतलब अब्दी में होता है वर्ष, हजारों वर्षों से प्रचलित है। यानी इसमें महाकाव्य, खंडकाव्य और नाटकों की परंपरा बहुत वर्षों से शुरू हो गई है संस्कृत क्षेत्र में। संस्कृत भाषा अनेक कवि और महाकवि हुए, यानी कि कवि और महाकवि दो कैटेगरी हो गई इसमें। कवि यानी छोटी मोटी रचना करने वाले कवि, और जो सबसे ज़्यादा विख्यात हुए उनको महाकवि की उपाधि से विभूषित किया गया या जाना गया। तो कालिदास का सर्वोच्च स्थान प्राप्त है। कालिदास जो हैं उनमें सभी में, यानी कवि और महाकवियों में, कवि और महाकवियों में कालिदास को सबसे ऊंचा स्थान प्राप्त है। इनकी धवल कीर्ति, धवल कीर्ति से क्या तात्पर्य है? धवल कीर्ति से तात्पर्य है श्वेत यश, यानी कि निष्कलंक यश। इनका जो यश है, दो चीज़ें होती हैं ना, यश और अपयश, यानी कि नाम और बदनाम, दो चीज़ें होती हैं। तो इनका जो नाम है, कीर्ति है, यश है, वो श्वेत एकदम धवल है, उसमें किसी प्रकार का कोई दाग नहीं है। इस तरह से इसमें बताया गया है। और वो कैसा है? देश देशांतर, देश देशांतर, यानी कि अपने देश में तो है ही है, भारत में तो है ही है, लेकिन भारत के बाहर भी जितने भी देश हैं उनमें सभी में फैली हुई है।
इनके अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक के, याद रखना इसको, इनका जो नाटक है कौन सा? अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक के अध्ययनोपरांत, यानी कि जो नाटक है उसका अध्ययन किया। पाश्चात्य विद्वानों की अभिरुचि संस्कृत साहित्य के अध्ययन की ओर हुई थी। यहाँ बहुत मुख्य बात है, ये आपको सही से दिमाग में बिठा लेना चाहिए कि जो विद्वान हैं पश्चिम क्षेत्र के, जिनको हम अंग्रेज कह सकते हैं, जिनको जर्मनी कह सकते हैं, रशियन रूसी कह सकते हैं, स्पेनिश, डच, फ्रांसीसी, जितने भी विद्वान थे, उनका सबसे पहले जो रुझान हुआ, यानी कि उनको लगा कि मैं संस्कृत का अध्ययन करूँ, तो कैसे पता चला उनके संस्कृत अच्छी है या बुरी है, या उसकी तरफ रुझान कैसे हुआ। तो इसमें बताया कि अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक किसी विद्वान को मिला तो उसने उनको उसको पढ़ा और उसमें इतनी रुचि आई, इतना आनंद आया, इतने वो भाव विभोर हो गए, उनका सभी का रुझान संस्कृत साहित्य के क्षेत्र में बढ़ता चला गया, अर्थात उनके अध्ययन करने की रुचि बढ़ती चली गई। ये इसका तात्पर्य है। तो प्रस्तुत पाठ जो है वो महाकवि कालिदास के जीवन, व्यक्तित्व, उनकी रचनाओं से संस्कृत के छात्रों का परिचय कराता है। आप जो सब संस्कृत के छात्र हैं तो कालिदास की हम इसमें क्या जानेंगे? कालिदास का जीवन जानेंगे, उनका व्यक्तित्व जानेंगे और उनकी रचनाएं जानेंगे। आपको याद रखना है, ये तीनों चीज़ें लिख लेनी है। आपको क्या करना है, उनका जीवन परिचय बताएंगे तो उसे भी लिख लेना है, व्यक्तित्व बताएंगे उसे भी लिख लेना है, उसमें क्या क्या चीज़ आएंगी, और रचनाएं विशेष रूप से लिख लेनी है। ठीक है, पाठ के सारांश में ही सारी चीज़ें छुपी हुई हैं, उसको देखते चले जाएंगे। ये पाठ का सारांश है। कवि कुलगुरु, ये हम जान गए हैं, कवि कुलगुरु अर्थात ये कालिदास के बारे में ही चर्चा की जा रही है। महाकवि कालिदास संस्कृत कवियों में सर्वश्रेष्ठ हैं, ये पहले ही कर चुके हैं हम बातें। उनकी कीर्ति कौमुदी विदेशों तक, ये बात कर चुके हैं, देश देशांतर तक फैली हुई है। वे भारत के नहीं अपितु विश्व के श्रेष्ठ कवि के रूप में जाने जाते हैं। ठीक है, इन महान कवि के कुल, कुल मतलब परिवार, काल, काल मतलब जन्म, जन्म का जो समय है, डेट ऑफ बर्थ इसको मानिए आप, काल मतलब ये कब जन्मे, इनका जन्म कब हुआ, और जन्म स्थान यानी कि इनका जन्म स्थान कहाँ है। जैसे किसी का अलीगढ़ होता है, किसी का दिल्ली होता है, किसी का मुंबई होता है, और फिर विशेष रूप से वो किस गांव के होते हैं। जैसे हम यहाँ पलसेड़ा में पढ़ रहे हैं तो पलसेड़ा है किसी का, किसी का निगुना सुना है, किसी का बसेरा है, किसी का भदियार है। इस तरह से जो जन्म स्थान है, जहाँ जिस क्षेत्र में जन्म लिया है, वो उनके विषय में अनेक मतभेद हैं, यानी कि कोई एक विद्वान एक मत नहीं है। कारण क्या है? क्योंकि इन्होंने कभी अपने बारे में कुछ लिखा ही नहीं है और इनका कोई लिखित सामग्री भी प्राप्त नहीं है। अपनी कृतियों में भी उन्होंने अपने जीवन के विषय में कुछ भी नहीं लिखा। मैंने बताया था इन्होंने कुछ लिखा नहीं है, अतः बाह्य और आंतरिक साक्ष्यों के आधार पर उनका परिचय प्रस्तुत किया गया है, यानी ये निश्चित नहीं है कि ये सही है या गलत है।
ठीक है, तो जन्म और समय स्थान के बारे में जान लेते हैं। हाँ, जन्म, समय तथा स्थान, यानी कि जन्म इनका कब हुआ, वो समय क्या था और स्थान कौन सा है। तो कालिदास विक्रमादित्य के सभा रत्न थे, ये इसमें बोला गया है। किसके सभा रत्न थे? विक्रमादित्य के सभा में रहा करते थे। पहले विद्वान जो थे वो राजाओं के यहाँ रहा करते थे। तो विक्रमादित्य का एक राजा हुआ जो संस्कृत के हिसाब से उज्जैन में सबसे पहले राज करता था, उनके ये नवरत्नों में से एक थे। कई विद्वान इन्हें चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के यहाँ मानते हैं, ठीक है ना, समकालीन मानते हैं। कोई उज्जैन राजा विक्रमादित्य, जो मैं चर्चा कर ही चुका हूँ, समकालीन मानते हैं। अब अलग-अलग मत हो गए, चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य और विक्रमादित्य उज्जैन के राजा। लेकिन आपको याद रखना है, जो साधारण आधुनिक जो लोग इतिहास पढ़ रहे हैं वो तो चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के समकालीन मानते हैं इनको, उनके दरबारी कवि मानते हैं। लेकिन हमारा संस्कृत जगत विक्रमादित्य जो उज्जैन के राजा हैं उनके दरबारी मानते हैं। ठीक है, तो हम संस्कृत के छात्र हैं, अध्यापक हैं, तो आप संस्कृत को ही आप मानोगे। इस महान कवि को सभी अपने अपने देश में उत्पन्न हुआ सिद्ध करते हैं, क्योंकि इतने महान थे कि हर कोई कहता है कि हमारे यहाँ उत्पन्न हुए, लेकिन ऐसा किसी को निश्चित नहीं है कहाँ इन्होंने जन्म लिया। कश्मीर में पैदा हुआ मानते हैं कुछ विद्वान, और आलोचक उज्जैन को भी मानते हैं कुछ आलोचक, क्योंकि इन्होंने उज्जैन के बारे में बहुत विस्तृत रूप से व्याख्या की हैं और उज्जैन का पक्षपात इन्होंने किया है। पक्षपात का मतलब व्याख्याएँ ज़्यादा की हैं, वर्णन ज़्यादा किया है, इसलिए विद्वान उनको उज्जैन का निवासी मानते हैं। ठीक है, ना तो इनका समय का पता, ना जन्म का पता, ना स्थान का पता। अब बात आती है कुल यानी परिवार के किसके थे। तो पहले मानते हैं कि जो वर्ण व्यवस्था थी, वर्ण व्यवस्था को उन्होंने बहुत अच्छे से समझाया है, तो उन्हें देख करके ये ब्राह्मण कुल उत्पन्न माना जा सकता है इनको, कि ये ब्राह्मण कुल में ही इन्होंने जन्म लिया था। एक और कारण है कि पहले जो पठन पाठन हुआ करता था वो ब्राह्मण परिवार में हुआ करता था, इसलिए भी इनको उन्हीं परिवार का मान लेते हैं। शिवोपासक, ये शिव भगवान शंकर के उपासक थे। राम के प्रति भी इनकी अपार श्रद्धा थी, जो हमें रघुवंश महाकाव्य से ज्ञात हो जाएगी। इनको सभी को याद करना है, थोड़ा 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 लिख लेना इनको कि ये किसके दरबार में थे, ये विक्रमादित्य के दरबार में थे। कोई विद्वान इनको चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में मानता है। इनको वर्ण व्यवस्था के आधार पर ब्राह्मण कुल उत्पन्न मानते हैं। ये शिव के उपासक थे, ये इस तरह से मान सकते हैं। अब मुख्य चीज़ जो आएगी वो है रचना। इनको विशेष रूप से आपको याद करना है। रचना जब तक याद नहीं करेंगे तब तक समस्याएं रहेंगी, और रचना को लिख लेना। जैसे कालिदास ने दो महाकाव्य लिखे, ये याद रखना। प्रश्न आ जाता है कि कालिदास के दो महाकाव्यों के बारे में लिखो, तो कौन कौन से दो महाकाव्य हैं? एक है रघुवंश, दूसरा है कुमार संभव। तो कालिदास के दो महाकाव्य कौन कौन से हो गए? रघुवंशम और कुमार संभवम। ठीक है, मेघदूतम और ऋतुसंहार नामक दो गीति काव्य हैं।
क्या है ये? गीति काव्य। कौन कौन से? मेघदूतम और ऋतुसंहार। मालविका अग्निमित्रम और विक्रमोर्वशीयम एवं अभिज्ञान शाकुंतलम, ये तीन क्या हैं? तीनों नाटक हैं। तो दो महाकाव्य, रघुवंशम, कुमार संभवम, दो महाकाव्य हो गए। मेघदूतम, ऋतुसंहार नामक दो गीति काव्य हो गए। मालविका अग्निमित्रम, विक्रमोर्वशीयम एवं अभिज्ञान शाकुंतलम, ये तीन नाटक हो गए। इस प्रकार से इनकी रचना कितनी हो गई? सात रचनाएँ हो गई, अर्थात सात इन्होंने पुस्तकों का निर्माण किया था, अर्थात सात सात किताबें इन्होंने लिखी थी। ठीक है, चलो अब इसमें थोड़ा सा आगे बढ़ें। रघुवंश में थोड़ी चर्चा करें कि रघुवंश में किस किस के विषय में वर्णन किया गया है। इनको लिख लेना है आपको अलग अलग, दो महाकाव्य, दो गीतिकाव्य, तीन नाटक, इस तरह से। और कौन कौन से थे वो नाम पूरे लिख लेने हैं। रघुवंश में राजा दिलीप से लेकर के, ये बहुत मुख्य है, राजा दिलीप से लेकर के अग्निवर्ण पर्यंत, यानी अग्निवर्ण लास्ट अंतिम राजा है, पहला राजा कौन सा है? राजा दिलीप है। इन सभी के बारे में लगभग तैंतीस राजाओं का विस्तृत वर्णन किया है रघुवंश में। बहुत मोटी पुस्तक है, उन्नीस सर्गों में ये लिखी गई है। इक्ष्वाक वंश राजाओं की, इक्ष्वाक वंशी राजाओं की उदारता का उन्नीस सर्गों में ये पूछ लिया जाता है कि रघुवंश कितने सर्गों में विभक्त है। सर्ग का मतलब क्या है? जैसे हम लोग देखते हैं कि एक पाठ, दो पाठ, तीन पाठ, ऐसे ही संस्कृत में अलग अलग पुस्तकों में ऋषियों ने, कवियों ने अपने अलग अलग नाम रखे कि इन्होंने कांड रखा है नाम उन्हीं पाठों का। जैसे हम रामायण पढ़ते हैं, रामायण में कितने कांड है? सात। एक कांड, दो कांड, तीन कांड, चार कांड। उन्होंने पाठ का नाम क्या रखा? कांड। तो ऐसे ही इन्होंने पाठ का नाम क्या रखा है? सर्ग। तो कितने सर्गों में विभक्त है ये? उन्नीस सर्गों में। ठीक है, कुमार संभव पे चलते हैं अब हम। कुमार संभवम, कुमार संभवम स्वामी कार्तिकेय, यानी कि भगवान शंकर के जो पुत्र थे, एक दो पुत्र थे उनके, गणेश थे, कार्तिकेय था। तो कार्तिकेय के जन्म से, जन्म का जो वर्णन किया है वो कितने सर्गों में किया है? वो अठारह सर्गों में वर्णन किया है। किसमें? कुमार संभवम नामक पुस्तक में। ठीक, ऐसे ही मेघदूत में चलिए आप। मेघदूत में यक्ष और यक्षिणी, यानी कि दोनों ये पति पत्नी हैं, यक्ष और यक्षिणी, ये किसी सापवश एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। तो यक्ष जो है मेघ को, मेघदूत शब्द है ना, मेघ को, मेघ मतलब बादल है ना, बादल को दूत बना करके अपनी पत्नी यक्षिणी के पास भेजता है। तो दूत बना करके भेजता है तो बताता है वो तुम्हें क्या क्या जा करके वहाँ कहना है। ये सारी बातें मेघदूत में वर्णित हैं। इसमें कौन सा श्रृंगार रस है? विप्रलंभ श्रृंगार रस को इसमें व्यवस्था दी गई है।
अगला है ऋतु संहारम। ऋतु संहार, इसमें छह ऋतुओं का वर्णन है। छह ऋतु कौन कौन सी होती हैं आप जानती हो? ग्रीष्म ऋतु होती है, वर्षा ऋतु होती है, बसंत ऋतु होती है, हेमंत ऋतु होती है, शिशिर ऋतु है। इस तरह की जो ऋतुएं होती हैं वो छह ऋतुओं का क्रम से वर्णन किया गया है और बहुत अच्छा वर्णन किया गया है कि किस ऋतु में क्या होता है, कैसी व्यवस्थाएं पूरी दी जाती हैं, इस तरह से इसमें वर्णन किया गया है। ठीक है, ये गीति काव्य के अंतर्गत आता है मेघदूत और ये। अब बात आती है मालविका अग्निमित्रम। जैसे नाम से ही पता चल रहा है मालविक और अग्निमित्र, मालविका अग्निमित्र, ये दो शब्द हो गए। तो अग्निमित्र और मालविका, मालविका नाम की लड़की अग्निमित्र नाम के लड़के से प्रेम करती है, अर्थात ये राजा हैं, इन दोनों की प्रेम की कथा है इसमें पूरी पुस्तक में, ये नाटक है। ऐसे ही विक्रम उर्वशी, विक्रम उर्वशी पुरुरवा और उर्वशी, उर्वशी एक अप्सरा है, पुरुरवा एक राजा है। अप्सरा और राजा की प्रेम की जो कहानी है वो इसमें दर्शाई गई है और वो पांच अंकों में दर्शाई गई है। जैसे मैंने बताया था यहाँ सर्ग पाठों का नाम क्या था, सर्ग, तो यहाँ नाटकों में, नाटकों में पाठों का नाम क्या होता है, इसमें अंक रखे जाते हैं, तो ये पांच अंक हैं इसमें। ठीक है, चलिए अभिज्ञान शाकुंतलम की चर्चा करते हैं थोड़ा सा। अभिज्ञान शाकुंतलम जो कालिदास का सर्वश्रेष्ठ नाटक है, सात अंक हैं इसमें। कितने अंक हैं याद रखना है आपको, सात अंक हैं। और मेनका नाम की एक अप्सरा होती है, उसके द्वारा जन्म देकर छोड़ी हुई पक्षियों के द्वारा पोषित और कण्व ऋषि के द्वारा पालित, पोषित और पालित से तात्पर्य क्या है, यानी कि कुछ थोड़ी बहुत देर के लिए पक्षियों ने उस बच्ची की रक्षा की और उसके बाद कण्व ऋषि वहाँ से ले आते हैं, तो उस कण्व ऋषि ने उसको अपने आश्रम में रख करके पाला। तो उस का नाम उन्होंने क्या रखा, शकुंतला। क्यों रखा, क्योंकि पक्षियों के द्वारा वो पाली गई, इसलिए उसको नाम शकुंतला रखा। और दुष्यंत के साथ उसकी प्रेम विवाह का इसमें वर्णन किया गया है। अब यहाँ थोड़ी सी आगे हम चर्चा करते हैं, ये बात समझ में आ गई होगा आपके। काव्य सौंदर्य में भारतीय जीवन पद्धति का सर्वांगीण इसमें चित्रण किया गया है। हम्म और रघुवंश में दिग्विजय प्रस्थान करते समय, ये देखिए बहुत अच्छी बात दी है इसमें। रघुवंश है ना, रघुवंश, रघुवंश में दिग्विजय, दिग्विजय का मतलब क्या है, जब रघु चार दिलीप जो हैं सभी चारों तरफ की जो राजा रघु होते हैं, चारों दिशाओं को, दिग मतलब दिशा, दिशाओं को विजय का प्रस्थान करते हैं, तो रघु का वन के वृक्ष पुष्प वर्षा करते हैं। कितनी गजब की व्यवस्था दी है, जबकि हम जानते हैं कि वन ऐसे कुछ नहीं कर सकते। ठीक है, मेघदूत में मेघदूत में बाह्य प्रकृति के बारे में तुम्हें बता ही दिया था, अंतः प्रकृति एक ही चीज़ है इसमें, अंतः और बाह्य प्रकृति के बारे में बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं। इसमें बादल को दूत बना करके अपना पूरा संदेश दिया गया है। ये तो जब ही पता चलेगी आपको जब इसमें जानेंगे। देखो कवि ने क्या बताया है कि बादल कैसे निर्माण होता है। धूम, ज्योति, वायु के समूह ही नहीं, यानी मानव के समान संवेदनशील प्राणी है, ये बोला है। धूम ज्योति सलिल मरुता, इस तरह से बोला गया है उसमें, यानी धूम मानी धुआँ, ज्योति मतलब प्रकाश, सलिल मतलब धूम ज्योति सलिल जल, मरुता मतलब वायु। इन चारों के निर्माण से, यानी चारों के मिलने से बादल का निर्माण होता है। याद रखना बादल का निर्माण कैसे होता है, इसलिए ये विज्ञान के भी ज्ञाता हैं, ऐसा माना जाता है। तो उन्होंने कहा है कि ऐसा नहीं है कि ये चारों से निर्मित होकर के बादल असंवेदन है, नहीं, वो मानव की तरह संवेदनशील है। इसलिए सबसे पहले विश्व में जो दूत बनाने की प्रक्रिया थी वो बहु महाकवि कालिदास के द्वारा शुरू की गई। किसमें? मेघदूत में। उसके बाद सारी चीज़ें उन्हीं के बाद शुरू हुई हैं। आगे देखिए, अभिज्ञान शाकुंतलम में नाटक में वन वृक्ष शकुंतला को आभूषण प्रदान करते हैं। हरण शावक उनका मार्ग रोककर निश्चल प्रेम प्रदर्शित करता है। ये जब हम पढ़ेंगे तब समझ में आएंगी। श्रृंगार रस के इसमें वर्णन किया गया है, आपको याद रखना। कालिदास ने विशेष रूप से सभी में किस रस का वर्णन किया है? श्रृंगार रस का, ठीक है। और ये कालिदास जो हैं वैदर्भी रीति के सर्वश्रेष्ठ कवि हैं, इसको भी रखना है याद। कभी पूछ लिया जाए कालिदास ने अपने काव्यों में किस प्रधान रस को व्यवस्था दी है, तो श्रृंगार रस की। कालिदास किस रीति के श्रेष्ठ कवि हैं, तो हमको याद रखना वैदर्भी रीति। वैदर्भी विदर्भ देश से बनी है। रीति मतलब मार्ग, जिस मार्ग का उन्होंने प्रयोग किया। वे अलंकारों के विशेष रूप पर उपमा के, यानी कि अगर सिद्धस्थ हैं, अगर पूछा जाए कि कालिदास ने किस अलंकार का सबसे ज़्यादा प्रयोग किया है, तो उपमा अलंकार का प्रयोग किया है। इसलिए इन्होंने उप, उपमा के प्रयोग ज़्यादा इन्होंने किया अपने में। इसमें एक बोला जाता है संस्कृत में उपमा कालिदासस्य, अर्थात कालिदास की जो उपमा है उसमें व्यवस्था दी है। और इसमें मानव मूल्यों की प्रतिष्ठा की गई है। देखिए यहाँ पे मुख्य चीज़ है, दुष्यंत जो है जब उनके आश्रम में पहुँचता है तो शकुंतला को देखता है। शकुंतला को देखने के पश्चात उसके प्रेम में पड़ जाता है, लेकिन यह पता करता है कि वो क्षत्रिय है या नहीं। क्षत्रिय है तभी उससे ब्याह करेगा, अन्यथा नहीं करेगा। तो क्षत्रिय है ये पता चल जाता है, तो उससे वो विवाह कर लेता है। लेकिन कर्ण की आज्ञा के बिना गंधर्व विवाह करता है। गंधर्व विवाह याद रखना, गंधर्व विवाह का मतलब क्या है? प्रेम विवाह। और फिर दोनों तब तक दुखी रहते हैं जब तक कि तपस्या और प्रायश्चित से आत्मशुद्धि नहीं कर लेते। ये हम जानते ही हैं कि शकुंतला जो है जा कर के कहाँ रही थी वो?
किन के आश्रम में रही थी? संदीपनी के आश्रम में रही थी, तब जाकर के उनको पूरी चीज़ें समझ में आई। ठीक है, चलो अब थोड़ा सा रह गया है, फिर हम आगे आने वाले समय में संस्कृत में भी व्याख्या देखेंगे। और रघुवंश में क्या व्यवस्था दी है? रघुवंश में रघुवंशी राजाओं की भारतीय जीवन का आदर्श का निरूपण किया गया है। रघुवंशी राजा भलाई के लिए ही प्रजा से कर लेते थे। कर का मतलब क्या होता है? टैक्स, है ना। कर का मतलब क्या होता है? टैक्स, जिसे हम आजकल टैक्स बोलते हैं, वो कर बोला जाता है उसको। तो राजा लोग किसकी भलाई के लिए? केवल जनता की भलाई के लिए लिया करते। आजकल की तरह नहीं है कि सांसद विधायकों की जेब भरने के लिए पेट भर भर के मरे जा रहे हैं, लेकिन टैक्स को नहीं छोड़ रहे हैं। तो वो टैक्स के रूप में थोड़ा सा ही लिया करते थे, जिससे जनता की सेवा कर सकें। आजकल तो अपनी सेवा के लिए कर रहे हैं और कितने घोटाले करते हैं, करोड़ों के घोटाले कर डालते हैं। सत्य वचन बोलते थे, यश के लिए प्राण त्याग देते थे, प्राण हेतु सदा तैयार रहते, संतान उत्पत्ति हेतु के लिए गृहस्थ बनते थे, यानी कि जो विवाह शादी किया करते थे संतान उत्पत्ति के लिए ही किया करते थे। ठीक है, आगे है कालिदास ने हिमालय से लेकर के, ये बहुत मुख्य है, इसको देखना, हिमालय से लेकर के सागर पर्यंत भारत की यशोगाथा को अपने काव्य में निरूपित किया है। हिमालय से लेकर, यानी उत्तर भारत में हिमालय है जहाँ हम रहते हैं, उधर साइड में जम्मू कश्मीर तक हिमालय है, और इधर सागर कहाँ है, कन्याकुमारी तक, तो वहाँ तक पूरा भारत आ जाता है। तो पूरे भारत को इन्होंने क्या किया था, सारे भारत की व्यवस्था अपने काव्यों में दी है। ऐसा लगता है कि प्रत्येक भारत के प्रत्येक शहर में, प्रत्येक राज्य में ये इन्होंने भ्रमण किया है, पहाड़ों पे ये घूमे हैं, ऐसा लगता है इनकी काव्यों से। रघुवंश है, मेघदूत है, कुमार संभव है, इसमें बहुत प्रदेशों का, मैंने बताया ना, ऐसा लगता है कि प्रदेशों का ये घूम घूम के देखा है इन्होंने, और इसलिए उनका सुंदर और स्वाभाविक वर्णन किया, जैसे वो हैं, स्वाभाविक का मतलब जैसे वो हैं वैसा वर्णन किया है। तो संस्कृत कवियों में कोई भी कवि कालिदास की तुलना नहीं कर पाया, इतना विस्तृत इन्होंने अध्ययन किया। तो इसमें कम से कम दस क्वेश्चन लिखने हैं आपको, और वो कैसे बनाओगे आप जानो, मैं अगली बार देखूंगा आपने क्या-क्या बनाए हैं, उनको मुझे दिखाना है। एक दो बार इसको ज़रूर देखनी है वीडियो, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही।